हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। मैं आपका अपना ayushsir आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट लेकर के आया हूँ। एनएमसी द्वारा जो भी चेंजेस लाए गए हैं चैप्टर्स में, सिलेबस में, वो सारे चीज़ें अब आपके लिए मैं लेकर के आया हूँ यहाँ पर बताने के लिए कि कौन-कौन से चैप्टर्स है जो हट चुके हैं आपके सिलेबस से। खासकर हम लोग आज बात करेंगे केमिस्ट्री के बारे में और अपना जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग बायोलॉजी के बारे में बात कर लेंगे। लेकिन मैं आपको पीडीएफ आज ही प्रोवाइड कर दूंगा, वो ऑफिशियल पीडीएफ आपको प्रोवाइड करूंगा एनएमसी द्वारा जो पब्लिश किया गया है उनके साइट पर, ताकि आपको ये पता चल जाए कौन-कौन से चैप्टर आपके सिलेबस में हैं, इवन कौन-कौन से चैप्टर के कौन-कौन टॉपिक्स अब हटा दिए गए हैं, ताकि अब आप अपने एग्जाम की जो प्रिपरेशन है उसको बहुत क्लैरिटी के साथ कर सके। ये नहीं कि जबरदस्ती आप उन सब चैप्टर्स में अपने समय को बर्बाद कर रहे हैं, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है कि आप और समय को बर्बाद कर सके। तो जो चीजें अब आपके सिलेबस में नहीं है तो उस पर ध्यान देने का हम लोगों का कोई मकसद नहीं हो सकता कि हम लोग जबरदस्ती उसको पढ़े जा रहे हैं, अपने समय को बर्बाद किए जा रहे हैं। हाँ, जो बचे हुए चैप्टर्स है, जो आने वाले हैं, उन पे बहुत ज्यादा फोकस करके हम लोगों को पढ़ना है, ताकि हम लोग अपने एग्जाम में बहुत ही अच्छा से स्कोर कर सके, बहुत ही अच्छे से नंबर ला सके और अपने ड्रीम कॉलेज को पा सके। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं एनएमसी के द्वारा ये आपका जो साइट पे पीडीएफ जारी किया गया वो आपके सामने समक्ष नजर आ रहा होगा। इसमें पूरा पिटिशनर वगैरह सबके बारे में लिखा गया है, है ना। ये सारे फाइल्स है जो कोर्ट के द्वारा संचालित किए गए थे। ये रहा देखिए आपका ऑफिशियल नोटिस, है ना। अब यहाँ पर देखिए ये फिजिक्स का सिलेबस चल रहा है। एक बार आप फिजिक्स के सिलेबस पे भी देख लीजिए कौन-कौन से टॉपिक्स है जो आपके सिलेबस में हैं और कौन-कौन से अब हट चुके हैं। कुछ-कुछ टॉपिक्स को हटाया गया होगा, है ना, सारे टॉपिक्स को फिजिक्स में नहीं हटाया गया, लेकिन केमिस्ट्री में बहुत मेजर चेंजेस लाया गया है। तो हम लोग बात करेंगे केमिस्ट्री में, ठीक है। देखिए पहला बात हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, देखिए फिजिकल केमिस्ट्री। सबसे पहले some basic concept of chemistry, some, some basic concept of chemistry आपके सिलेबस में है। फिर अगर मैं आपसे बात करूं एटॉमिक स्ट्रक्चर आपके है, सॉल्यूशन है, इक्विलिब्रियम है, थर्मोडायनेमिक्स है, है ना, केमिकल बॉन्डिंग है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, है ना। देख रहे हो ये सारे चैप्टर्स आपके सिलेबस में। रिडॉक्स है, केमिकल काइनेटिक्स है, है ना। फिजिकल में आपको कौन से नहीं नजर आए, सरफेस केमिस्ट्री आपको नहीं नजर आ रहा है, सॉलिड स्टेट आपको यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। ये दो एक ऐसे चैप्टर है फिजिकल केमिस्ट्री में जो यहाँ पर डिलीटेड है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपसे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, तो क्लासिफिकेशन ऑफ पीरियोडिक टेबल आपके सिलेबस में है, डी एंड एफ ब्लॉक है, इनर ट्रांजिशन है, ठीक है।
पी ब्लॉक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। आप देख लो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, जनरल ट्रेंड है, ये सारी चीज़ आप पीरियोडिक टेबल में ही पढ़ लेते हैं। तो ये कोई बहुत आपका पी ब्लॉक का जो पूरा मेजर रिएक्शन वाला पार्ट था वो अब आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपने देखा कि आपका मेटलर्जी भी नहीं है आपके सिलेबस में, ना एस ब्लॉक नजर आ रहा, ना हाइड्रोजन नजर आ रहा, ना इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री आपके सिलेबस में नजर आ रहा है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जीओसी वगैरह सब है भाई साहब, आईयूपीएसी है, जीओसी है, हाइड्रोकार्बन्स है, है ना, सारे हैं, वो सारे चैप्टर्स हैं। लेकिन अब बात है कि सर कौन कौन से चैप्टर्स देख रहे, बायोमोलिक्यूल है, है ना, सारे चैप्टर्स हैं। लेकिन अभी भी इनमें कुछ चैप्टर्स है जो नहीं है, जैसे केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ नहीं है, पॉलीमर नहीं है, ये सारे जितने भी रटने वाले चैप्टर्स थे ना, जिनमें बच्चे बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करते थे, अब वो आपके सिलेबस में नहीं है। तो अब जो भी आपके सिलेबस में लगभग नौ चैप्टर्स आपके सिलेबस से हटाए गए, लगभग नौ चैप्टर्स हटाए गए हैं, ठीक है। तो इन नौ चैप्टर्स को अब आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा, ये एक तरीका से आप खुशखबरी भी बोल सकते हैं अपने लिए। हाँ, लेकिन ये जरूर बढ़ गई है चांसेस कि जो भी चैप्टर्स आएंगे उनमें थोड़ा सा डेप्थ में सवाल आएगा, तो जो भी चैप्टर्स को आप पढ़े वो बहुत डेप्थ में पढ़े ताकि जो भी सवाल आए बना सके, बहुत आसानी से बना सके। तो अब आपको डेप्थ वाइज स्टडी थोड़ी सी ज़्यादा करनी होगी। आप पहले ऊपर ऊपर भी चैप्टर्स को पढ़ जाते थे तो हाँ सवाल आ जाते थे, आसान आप बना करके निकल जाते थे, वो चैप्टर्स भले रटने वाले थे लेकिन वो स्कोरिंग थे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अब जो भी चैप्टर्स आपके आने वाले वो सारे प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग पर बेस्ड होने वाले, तो डेप्थ नॉलेज होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो अपने पढ़ाई को इसी पैटर्न पर आपको आगे बढ़ाना है ताकि आपका जो एग्जाम होना NEET 2024, उसमें आपको जरा सा भी ये मन में ना रहे अरे नीट का सिलेबस चेंज हो गया इस कारण हमारा एग्जाम खराब हो गया, ये सारी चीज़ें नहीं आनी चाहिए। तो अभी से अपने दिमाग में क्लैरिटी रख करके कि किस तरीके से हम लोग को अपने पढ़ाई को आगे बढ़ाना है, हम लोग तैयारी करेंगे एक एक करके, ठीक है। धन्यवाद। अपडेट आपको पसंद आया होगा, तैयारी करने में आपको हेल्प करेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों तक भी चैनल को शेयर कर दे। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।